नमस्कार, आपके साथ मैं विकास है। इस टाइम मैं बल्लभगढ़ के वाल्मीकि मोहल्ले में मौजूद हूँ और यहाँ पर वाल्मीकि मोहल्ले में कुछ लोग भी हमारे साथ मौजूद हैं। इस मोहल्ले में जो अभी नई सरकार आई है वहाँ पर कितना विकास हुआ है, नई सरकार को लेकर लोगों का क्या रिएक्शन है, ये सारी चीजें हम जो इस मोहल्ले के रहने वाले हैं, वाल्मीकि मोहल्ले के रहने वाले हैं, उनसे हम सारी चीजें जानने की कोशिश करेंगे। जैसा कि कई लोग आरोप लगाते थे कि यहाँ पे हरियाणा में जो जाट है और दलित है वो bjp को वोट नहीं देंगे, और कहा ये जा रहा है कि जो इस बार जो चुनाव में जो वोट पड़े हैं ज्यादातर जाट और दलितों ने ही ज्यादा bjp को वोट दिए हैं। हमारे साथ कुछ दलित समुदाय से भी लोग जुड़े हुए हैं। जी, आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आपका शुभ नाम क्या हुआ?
सुनने मेरा नाम सरातुल नाम है।
अच्छा, तो आप इसी मोहल्ले के निवासी हैं?
हाँ, मैं सीगेट वाल्मीकि मोहल्ले का ही निवासी हूँ। और वैसे हमारे जो मूलचंद शर्मा जी हैं, कैबिनेट मंत्री जी बने हैं तीसरी बार, उन्होंने काम भी किए हैं और आगे भी प्रोसेस में कर ही रहे हैं। और अभी पार्क में लाइट भी लगाई है और वो भी लगाई है, झूला वगैरह, और बैठने वाला सीढ़ी भी लगाई है, जो हमारे युवा साथी, हमारी माताएं बहनें बैठ के शाम को इस तरीके से संकट कर लें।
जैसे कि हल्ला मचा हुआ था कि यहाँ पे जाट और मतलब कि दलित वोट नहीं देंगे bjp को, यहाँ की यानी कि सबसे ज्यादा वोट यहाँ से
नहीं, हमारे यहाँ की मूलचंद शर्मा जी को वोट गई है सारी, और जाटा समाज की भी गई है, जो सामने जाटा समाज है उन्होंने भी दी है bjp को।
इस मोहल्ले से, हाँ, तो सारी bjp को वोट नहीं, bjp.
पूरी वोट वही मिली दलित की, bjp को मिली है, मोदी साहब को मिली है, मूलचंद को मिली है।
तो
ईमानदार से बोल रहा हूँ मैं, सच बोल रहा हूँ, झूठ नहीं बोलूंगा। मेरा नाम केहर सिंह है, 85 साल की उम्र है मेरी। बच्चा बच्चा ने मोदी को दिया वोट।
इस मोहल्ले में कितने घर हैं?
हम 1100 घर है।
1100। तो सभी bjp को वोट।
हाँ जी, सबकी बेटी की।
तो यहाँ विकास हुआ है जो 10 साल से इनकी सरकार है।
अरे कर तो रहे, देखो ना, रोड बन गए पक्के, और भी करेंगे बेचारे जो बनेगा।
पार्क में लाइट लग गई,
प्लेट लगी, मशीन लगी, सब कुछ हो रहा, घास कट रही है।
घास कट रही है।
तो ये सारा मूलचंद शर्मा जी नहीं करवाया।
जी हाँ,
अच्छा, तो इससे पहले जो सरकारें थी क्या उन्होंने काम नहीं करवाया यहाँ पे?
उनने कुछ ना कराया,
अच्छा
खा गए पहले लूट के। मैं
अच्छा,
congress के राज में कुछ ना हो, congress राज मेरी ड्यूटी चली गई, मेरी नौकरी चली गई, 76 मेरी नौकरी खा गए congress के राज में 76।
अच्छा, आप क्या करते थे?
मैं सफाई कर्मचारी हूँ।
अच्छा, congress के क्षेत्र में आपकी नौकरी चली गई।
हाँ,
अच्छा, अभी आपकी उम्र कितनी हो रही है?
मेरी 95 साल की होगी।
अच्छा, 85 साल। तो प्रॉपर आप यहीं बल्लभगढ़ के रहने वाले हैं।
जी हाँ।
सेक्टर 2 के लोगों की बात आपके सामने हमने रखी और इन लोगों का कहना है कि जो यहाँ पर जो वोट मिला है फरीदाबाद और बल्लभगढ़ में bjp को, यहाँ पर 36 बिरादरियों ने यहाँ पर bjp को वोट दिया है। यहाँ पर ऐसा कुछ मुद्दा नहीं था किसानों का, पहलवानों का, ऐसा यहाँ पे कोई मुद्दा नहीं था, सभी ने bjp को वोट दिया है। जो उम्मीदवार यहाँ दावा ठोक रहे थे वो अपने सफलता में नाकामयाब रहे। यहाँ पर ऐसी ही खबरों को देखने के लिए आप देखते रहिए local18।